हेलो एवरीवन, मैं संगीता, आप सबका मेरे किचन Cook with Sangita में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इजी और मज़ेदार रेसिपी। आज हम बनाएंगे सिर्फ चार ब्रेड स्लाइसेस से ढेर सारा नाश्ता जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये मैंने चार ब्रेड स्लाइसेस लिए हैं। अब हम एक स्लाइस लेंगे और उसको पानी में डिप करेंगे और इसको हम निचोड़ लेंगे। इसका हमें सारा पानी निकाल देना है। ये देखिए मैंने सारा पानी निकाल दिया है। इसी टाइप बाकी ब्रेड को भी हम ऐसे ही निचोड़ लेंगे। ये हमने सारी ब्रेड को पानी में से निकाल कर रख लिया है निचोड़ कर। अब हम इसमें डालेंगे दो उबले हुए आलू जिनको मैंने ग्रेट कर लिया है, एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, एक टमाटर बारीक कटा हुआ, एक प्याज बारीक कटी हुई और थोड़ा सा हरा धनिया, चार पांच हरी मिर्च, तीन चार लहसुन की कली, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको मैं कूट के डाल रही हूँ। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो अवॉइड कर सकते हैं। आप इसमें और भी वेजेस ऐड कर सकते हैं, गाजर, बंद गोभी, जो भी आपको वेजेस पसंद हो वो ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच नमक, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, एक चम्मच chat masala, थोड़ा सा गरम मसाला, आधी चम्मच chilli flex. इन सबको डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका एक डो रेडी कर लेंगे। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं हाथ से। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और शेयर भी ज़रूर करें। ये देखिए, ये मैंने डो रेडी कर लिया है। अब हम हल्का सा ऑयल हाथों पर लगाएंगे, एक चम्मच डो लेंगे और इसकी एक बॉल बनाएंगे। नींबू के साइज़ की हम बॉल बनाएंगे, ज़्यादा बड़ी बॉल नहीं बनानी है क्योंकि इनको हम कुक अपने पैन में करने वाले हैं। तो ये देखिए, इस टाइप से हम इसकी बॉल्स बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो सारी बॉल्स हम एक साथ ही बना लेते हैं, उसके बाद इनको हम कुक करेंगे।
ये हमने सारे बॉल्स बना के रेडी कर लिए है। अब हम गैस की तरफ चलेंगे। ये मैंने अपे पैन लिया है, ये मैंने गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा ऑयल डालेंगे। गैस को हमें स्लो रखना है। स्लो गैस पर हमारे ये अंदर से भी अच्छे से सिक जाएंगे। अब हम इसमें अपने ये बॉल्स रख देते हैं और स्लो गैस पर इसको हम सिकने देते हैं। इसको ऊपर से कवर कर देते हैं। अब एक बार हम चेक कर लेते हैं। इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा सा ऑयल हम डाल देते हैं, एक एक दो दो ड्रॉप, और फिर से इनको हम कवर कर देंगे। इनको जब तक सेकेंगे जब तक कि अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते हैं। अब हम इनको पलट देते हैं, दूसरी साइड से भी हम इसको सिकने देते हैं। ये देखिए एक साइड से ही गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। ऐसे ही दूसरी साइड से भी अच्छे से सेक लेते हैं। गैस को स्लो ही रखना है। स्लो गैस पर ये अच्छे से अंदर से सिक जाएंगे, कच्चे नहीं रहेंगे। ये लीजिए, ये हमारे दोनों साइड से बहुत अच्छे से सिक चुके हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये लीजिए, हमारी bread balls रेडी हैं। ये हमारा चार ब्रेड पीस से बनकर नाश्ता तैयार है। ये देखिए, ये ऊपर से कितना क्रिस्पी बना है और अंदर से एकदम अच्छे से सिक चुका है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, इसे आप बच्चों के लंच में या सुबह मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में या इवनिंग स्नैक्स में आप दे सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और झटपट बनकर तैयार हो जाता है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। Thank you for watching my video. Bye bye. फिर मिलेंगे और नई रेसिपियों के साथ।